नमस्कार दोस्तों, welcome back to genuine drop news and updates. दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी के साथ मैं शेयर करूंगा अपडेट्स के बारे में, जो कि ऑलमोस्ट आपने सभी को पता है, लेकिन बहुत से दोस्तों के क्वेश्चन है इन अपडेट्स को लेकर के, तो इनके बारे में हम लोग बात करेंगे। ये अपडेट दोस्तों है KuCoin हैक को लेकर, क्योंकि बहुत से दोस्तों के फंड KuCoin एक्सचेंज पर है। KuCoin इसके रिगार्डिंग क्या स्टेप ले रहा है, क्या कब हम विड्रॉ कर पाएंगे और क्या चल रहा है अभी करंटली वहाँ पर, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। VIDCAM को लेकर, VIDCAM में स्वैपिंग का उन लोगों ने अनाउंसमेंट किया है, केवाईसी करनी पड़ेगी लोगों को, उसके बारे में, Uniworld के बारे में यहाँ पर ये थ्री मेजर अपडेट्स हैं। उसके बाद यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन हैं जैसे कि JULB के बारे में, UCM बिट हम एंड पावर ट्रेड के बारे में। स्टार्ट करते हैं दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करेंगे KuCoin हैक को लेकर के। दोस्तों KuCoin हैक की स्टार्टिंग होती है यहाँ पर 25 सितंबर की रात से, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर की सुबह के करीब 3-4 बजे के आसपास KuCoin ने यहाँ पर ये ऑब्जर्व किया कि उनके वॉलेट से कुछ यहाँ पर सस्पिशियस ट्रांजेक्शन्स हो रही हैं, बड़ी बड़ी ट्रांजेक्शन्स हो रही हैं, और ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर को KuCoin ने इसके बारे में सभी ऑडियंस को अपडेट करना चालू कर दिया। तो जब यहाँ पर ट्रांजेक्शन के बारे में पता चला तो पता चला कि ट्रांजेक्शन काफ़ी बड़ी है। इथेरियम की चेन पर जितने भी ERC20 token और इथेरियम है वो यहाँ से स्टोलन हुए हैं। उन सभी की जो मेजर यहाँ पर स्टोलन वाली ट्रांजेक्शन हैं वो यहाँ पर इन लोगों ने अपने इस आर्टिकल में मेंशन करी है। एंड जो एड्रेस है, जो सस्पिशियस फिशिंग एड्रेस है, वो एड्रेस दोस्तों ये है जिसमें अराउंड करंटली साढ़े ग्यारह हज़ार इथेरियम पड़े हैं और one fifty three million dollar worth of ERC20 tokens पड़े हुए हैं। आर्टिकल्स के मुताबिक दोस्तों ये जो स्टोलन बताया गया है अराउंड 150 मिलियंस का है, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों ये स्टोलन काफ़ी ज़्यादा है, 300 मिलियन से ऊपर का है ये स्टोलन है। अगर हम यहाँ पर सभी एड्रेसेस की बात करें, क्योंकि ये चोरी जो हुई है दोस्तों ये सिर्फ इथेरियम के वॉलेट में ही नहीं, ये बिटकॉइन में भी हुई है, LTC में भी हुई है, रिपल में भी हुई है, BCHSV में भी हुई है, XLM में, USDT में एंड TRX की चेन वाले टोकन्स की भी यहाँ पर हुई है। तो इन सभी की चोरी जो हुई है करीब 300 मिलियन और उससे ज़्यादा की हुई है। काफ़ी बड़ी दोस्तों ये चोरी है। और KuCoin ने इसके पीछे का जो रीज़न बताया है कि कि यहाँ पर इतने सारे ये अचानक से क्यों चोरी होना स्टार्ट हो गया, तो KuCoin ने ये बोला है कि इनका जो हॉट वॉलेट है, हॉट वॉलेट मतलब दोस्तों जहाँ पर यूज़र अपने फंड को सेंड करते हैं, यानी कि सपोज that कि आपने एक्सचेंज पर अपने फंड को सेंड करें तो वो आपके अकाउंट में तो रिफ्लेक्ट करेगा, लेकिन वो फंड जो उसका बेसिक वॉलेट है वो होता है हॉट वॉलेट, ठीक है। किसी भी एक्सचेंज पर जब हम विड्रॉ करते हैं, कुछ भी डिपॉजिट करते हैं, तो वो सबसे पहले उस एक्सचेंज के हॉट वॉलेट में जाता है और हर एक एक्सचेंज का अपना एक हॉट एंड कोल्ड वॉलेट होता है, ठीक है। तो हम लोगों के जो फंड आते हैं दोस्तों सबसे पहले हम एक्सचेंज पर सेंड करते हैं तो इस हॉट वॉलेट के अंदर आता है, और इस हॉट वॉलेट की जो प्राइवेट की होती है वो किसी तरीके से लीक हुई है या किसी अंदर वाले टीम की, किसी का किसी मेंबर का हाथ हो सकता है, इसमें कुछ भी पॉसिबिलिटी है। तो कहने का मतलब यह है कि वो जो की होती है प्राइवेट वॉलेट, हॉट वॉलेट की, उस वॉलेट की की वो लीक हुई है जिसके अंदर बिटकॉइन और सारे वॉलेट कनेक्टेड होते हैं उसके थ्रू।
और बाकी दोस्तों जो सेकंड वन होता है ये होता है कोल्ड वॉलेट। कोल्ड वॉलेट के अंदर बिग फंड को रखा जाता है, इंश्योरेंस फंड को रखा जाता है, बैकअप फंड को रखा जाता है। बाई चांस कभी फ्यूचर में कभी एक्सचेंज के साथ कोई भी इंसिडेंट होता है और उसमें लोगों का फंड चोरी होता है या कुछ भी होता है तो वो इस वाले वॉलेट के थ्रू उसको रिस्टोर करके अपने यूज़र को प्रोवाइड कर सकें। बेसिकली ये वॉलेट इसलिए होता है जिसके अंदर बड़े बड़े अमाउंट्स के कॉइन्स एंड टोकन्स रखे जाते हैं। क्योंकि दोस्तों ये सिक्योर इसलिए होता है, ये कोल्ड इसलिए होता है, ये इंटरनेट से बिल्कुल डिस्कनेक्टेड होता है ऑल टाइम। जब भी इसकी ज़रूरत पड़ती है तभी इसको इंटरनेट से कनेक्ट किया जाता है, जब इसकी ज़रूरत नहीं होती तभी इंटरनेट से डिस्कनेक्टेड रहता है। इसलिए ये वॉलेट सिक्योर माना जाता है बहुत ज़्यादा। लेकिन एक्सचेंज पर अगर किसी यूज़र को अपने फंड को लाइफ टाइम यूज़ करना है तो उसके लिए हॉट वॉलेट का यूज़ रखना पड़ेगा, उसको ऑल टाइम इंटरनेट से कनेक्ट करना पड़ता है। एंड किसी भी तरीके से कोई भी ऐसी घटना होती है तो ऐसे में हॉट वॉलेट हैक हो जाते हैं। दोस्तों ये हैक सभी एक्सचेंजेस के साथ हुई है, सूनर और लेटर सभी एक्सचेंजेस के साथ होती है। इसलिए मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ, अगर आप कोई बड़ा फंड होल्ड करते हैं किसी भी एक्सचेंज पर, चाहे वो कितना भी अच्छा एक्सचेंज क्यों ना हो, बिट्रेक्स हो, बाइनेंस हो, कोई भी एक्सचेंज क्यों ना हो, कभी भी अपने बिग फंड को, जिसको आपको लगता है कि ये फंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, उसको कभी भी एक्सचेंज पर होल्ड मत करो। होल्ड करना है दोस्तों तो एक पाँच छः हज़ार का ये डिवाइस आता है, इसको आप परचेज कर लो। हार्डवेयर वॉलेट होता है जिसमें आपके सीड वर्ड्स होते हैं वो ऑफलाइन आप उसको अपने पेन और कॉपी के थ्रू नोट डाउन करते हो, या फिर अगर इसमें नहीं करना चाहते तो कोई भी एक आप लोग पर्सनल डिसेंट्रलाइज वॉलेट ले लीजिए, जैसे कि ट्रस्ट वॉलेट का आप लोग यूज़ कर सकते हो। ट्रस्ट वॉलेट बेस्ट है, अटोमिक वॉलेट का आप लोग यूज़ कर सकते हो, लेकिन उनके जो सीड वर्ड्स होते हैं उनको आप लोग ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन नोट डाउन करके रखिए, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है कि आपके जो सीड वर्ड्स हैं वो आपके ऑफलाइन होने चाहिए। आप कभी भी उनको कॉपी पेस्ट ज़्यादा मत करो, जो भी सीड वर्ड्स हैं उनको आप लोग डायरेक्टली टाइप करो। सीड वर्ड्स को कभी भी कॉपी पेस्ट करने की कोशिश मत करो, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है दोस्तों ऑनलाइन की दुनिया में कि आपका जो फ़ोन है उसके अंदर बाई चांस कोई एप्लीकेशन आपने ऐसी इंस्टॉल कर ली कि वो आपके फ़ोन की फिशिंग कर रही है, की लॉगिंग चल रही है, उसके अंदर रेट यानी कि रिमोट एक्सेस डेस्कटॉप चल रहा है, रिमोट एक्सेस कनेक्शन चल रहा है। ट्रोजन होते हैं दोस्तों, वायरस होते हैं कुछ इस तरह से कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके मोबाइल को कोई उसकी जो टेक्स्ट आप कॉपी कर रहे हो तो वो ऑटोमेटिकली किसी दूसरे के पीसी पर जा रहा है, तो ऐसा पॉसिबल हो जाता है। मेरे साथ भी दोस्तों ऐसा हो चुका है एक बार। तो इसलिए कभी भी सीड वर्ड्स को, प्राइवेट की को कॉपी पेस्ट जितना कम से कम हो सके उतना कम से कम करो। कोशिश करो कि आपके जो सीड वर्ड्स हैं उनको डायरेक्टली आप जस्ट टाइप करो, ठीक है, और नोट डाउन करके रखो किसी कॉपी के अंदर, इंस्टीड ऑफ अपने आपके मोबाइल के स्टोरेज में या किसी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में ज़्यादातर लोग रखते हैं, तो वो चीज़ सही नहीं है, ठीक है। बाकी दोस्तों इस इंसिडेंट के बाद जितने भी प्रोजेक्ट थे, जो मेजर फंड यहाँ पर स्टोलन हुआ है, काफ़ी सारे प्रोजेक्ट KuCoin के सपोर्ट में आए, काफ़ी सारे एक्सचेंजेस KuCoin के सपोर्ट में है। और यहाँ पर जो फिशिंग एड्रेस है, इस एड्रेस को इथेरियम के टीम से बात करके इसको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया गया है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं फेक फिशिंग यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। एंड अभी दोस्तों यहाँ पर रिसेंटली कुछ ट्रांजेक्शन भी होने की कोशिश हुई आउट होने की, एम्पलीफोर्ट टोकन एंड यूएसडीटी टेथर, इसको आउट मतलब दूसरी जगह पर सेंड करने की कोशिश की गई है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ट्रांजेक्शन यहाँ पर ब्लॉक हो गई है, ट्रांजेक्शन नहीं हो पाई, नहीं तो अभी तक तो ये फंड कब का गायब हो जाना चाहिए था, यानी कि किसी दूसरे वॉलेट में चला जाना चाहिए था। तो इस वॉलेट को ब्लैक लिस्ट में डाल दी गया है। मे बी यहाँ से अभी ट्रांजेक्शन करना पॉसिबल नहीं है जिसका भी ये वॉलेट है उसके लिए, क्योंकि जो उसकी ट्रांजेक्शन है वो ऑटोमेटिकली नेटवर्क की तरफ से कैंसिल हो जाएंगी इस वॉलेट के लिए, जो कि अच्छी बात है। अब दोस्तों देखना यह है कि ये फंड किसी तरीके से रिवर्स हो सकता है तो शायद बात बन जाए और पता चले दोस्तों, बाकी टीम जाने क्या होगा इसका। लेकिन रिवर्स होना मुझे मुश्किल लगता है क्योंकि इसकी प्राइवेट की तो किसी और के पास है, प्राइवेट की नहीं है, तब तक कोई इसको एक्सेस ही नहीं कर सकता। यही दोस्तों डिसेंट्रलाइज ब्लॉकचेन की बात है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यही इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जिसके पास प्राइवेट की है वही उसका मालिक है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर स्पेशली उन लोगों के लिए यहाँ पर जैसे कि इसका जो सीईओ है वो यहाँ पर बता रहे हैं कि उन्होंने यूएसडीटी को फ्रोज़न करवा दिया है टीम से बात करके, और अलग अलग कॉइन्स को यहाँ पर फ्रोज़न करवा दिया गया है। और यहाँ पर रिसेंटली एक पोस्ट और आई है जिसमें ये बताया गया है, और वैसे भी सभी को पता था कि जिनके भी फंड इस इंसिडेंट के अंदर, KuCoin का ये जो इंसिडेंट हुआ है इसमें बहुत से यूज़र के फंड उनके वॉलेट के अंदर से गायब हो चुके हैं क्योंकि वो चोरी हो चुका है हॉट वॉलेट के अंदर से। तो ऐसे में बहुत से लोगों ने अपने अकाउंट को लॉगिन करके देखा तो देखा उस उनके वॉलेट में वो फंड उनका जो पहले था वो अब नहीं है। तो ऐसे में जितने भी लोगों का फंड उनके वॉलेट के अंदर से गायब हो चुका है KuCoin एक्सचेंज पर से, तो उस सभी फंड को रिस्टोर करके सभी यूज़र को वापस दिया जाएगा, ऐसा कि ये बताया जा रहा है। क्योंकि जो हॉट वॉलेट कोल्ड वॉलेट है इसके अंदर से जो बैकअप इनका फंड होता है उसके अंदर से सभी यूज़र को उनके फंड जो चोरी हुए हैं वो वापस करके देंगे। ये एक अच्छे एक्सचेंज की पहचान है और KuCoin को ऐसा करना चाहिए अगर उसको मार्केट के अंदर टिकना है तो। बाकी दोस्तों KuCoin पे लोग बोल रहे हैं कि ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो फंड चोरी हुआ है वो वापस मिल जाएगा, लेकिन जिसका फंड चोरी हुआ होता है उसी को ही इस बात का अंदाज़ा होता है कि कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, वो आ जाता है अचानक से। लेकिन ज़्यादा मुझे लगता है कि सब कुछ एक एक या दो वीक के अंदर सब कुछ नॉर्मल हो जाना चाहिए। अभी डिपॉजिट एंड विड्रॉ यहाँ पर बंद हैं, बहुत सारे यहाँ पर जो प्रोग्राम आने वाले थे वो भी यहाँ पर उनको अभी सस्पेंड कर दिया गया है। कुछ यहाँ पर इवेंट्स आने वाले थे जो कि आज की डेट के हिसाब से शेड्यूल्ड थे, उनको भी यहाँ पर डिले कर दिया गया है क्योंकि पहले ये काम मेजर इंपॉर्टेंट वर्क है उसको कंप्लीट होना ज़रूरी है, दैट्स वाई. तो करंटली KuCoin एक्सचेंज पर वॉल्यूम भी काफ़ी कम हो चुका है ट्रेडिंग का एंड बहुत सी चीज़ें यहाँ पर अभी स्टॉप हो चुकी हैं, तो जस्ट अभी कुछ नहीं कर सकते। मेरा भी इसमें थोड़ा बहुत फंड रखा हुआ है KuCoin में, लेकिन अच्छी बात यह है कि जो फंड है वो प्रॉपरली बैलेंस वहाँ पर शो हो रहा है और जैसी इसकी एक दो हफ्ते के अंदर विड्रॉ एंड डिपॉजिट इनेबल हो जाएंगे तब वहाँ से लोग विड्रॉ कर पाएंगे। तो मैं अगेन दोस्तों बोल रहा हूँ कि किसी भी एक्सचेंज पर अपना बड़ा फंड स्टोर मत करो एंड कोशिश करो कि करना है तो किसी ट्रस्टेड एक्सचेंज पर या फिर किसी प्राइवेट आपके जो जिसका अकाउंट एक्सेस ओनली ऑन आपके हाथ में हो उसी वॉलेट के अंदर रखो, जैसे कि decentralise wallet, trust wallet, atomic wallet या फिर हार्डवेयर वॉलेट का आप लोग यूज़ करो, it will be best. Hardware hardware wallet दोस्तों एकदम बेस्ट है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप इसको परचेज करना चाहते हो तो कर सकते हो।
अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं VIDCAM ऐप के बारे में। तो VIDCAM ऐप के बारे में रिसेंटली मैंने आपके साथ Telegram पर शेयर किया था, इनकी एक अपडेट थी कि ये सभी एक्सचेंजेस से सबसे पहले तो अपने जो वी आई टोकन है जितने भी एक्सचेंजेस पर लिस्टेड है वहाँ से उसको डीलिस्ट कर दिया है। स्पेशली KuCoin पर था ये, के यू कॉइन पर, तो वहाँ से उसको डीलिस्ट कर दिया गया है। और जहाँ पर भी ये लिस्टेड था किसी सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर, तो वहाँ से भी इसको डीलिस्ट कर दिया गया है। इनका जो पुराना वाला ओल्ड कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस था उसको कन्वर्ट कर दिया गया है, न्यू एड्रेस यहाँ पर बनाया गया है जिस जो कि टोकन का न्यू एड्रेस है। तो यहाँ पर जितने भी पुराने जितने भी लोगों के पास पहले से यहाँ पर वी आई टोकन है उसको स्वैप करा जाएगा ऑटोमेटिकली। जिनके एक्सचेंज में ऑलरेडी वी आई स्टोर्ड है तो उनके तो ऑटोमेटिकली वन इस टू वन के रेशियो में यहाँ पर स्वैप हो जाएंगे। और जिन्होंने अपने E R C twenty wallet में या उनके आ, उनके VIDCAM ऐप के वॉलेट में है टोकन्स, सॉरी गाइज यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ गलत बताई कि यहाँ पर जो अगर आपका KuCoin एक्सचेंज पर है विड वी आई कॉइन्स तो आपको उसको अपने E R C twenty wallet में फर्स्ट ऑफ ऑल उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा। यानी कि यहाँ पर जो भी ट्रांजेक्शन होगी वो E R C twenty wallet के थ्रू ही आप इसको स्वैप कर पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आपके वी आई टोकन अगर आपके VIDCAM ऐप के अंदर है तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि यहाँ पर बताया है, if you have your V I tokens in the app you don't have to do anything, ठीक है। तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली वो स्वैप हो जाएंगे old to new V I tokens में। अब इसके बाद अगर आपके टोकन्स किसी एक्सचेंज पर हैं या ऑलरेडी E R C twenty wallet में है, अगर एक्सचेंज पर है तो सबसे पहले उसको विड्रॉ करना पड़ेगा E R C twenty wallet में, यानी कि KuCoin पर और एम एक्स सी पर है तो आपको उसको सबसे पहले विड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है, अपने E R C twenty wallet में, यानी कि जो आपका ट्रस्ट वॉलेट है या माई ईथर वॉलेट, उसमें आपको ट्रांसफर करना पड़ेगा। उसके बाद जो इन्होंने एक एड्रेस यहाँ पर प्रोवाइड किया है उस एड्रेस पर आपको सेंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों एक एड्रेस प्रोवाइड किया गया है, इस एड्रेस पर आपको अपने ओल्ड वाले वी आई टोकन्स इस एड्रेस पर सेंड करने पड़ेंगे। एंड उसके बाद ये कुछ ही समय में आपको ऑटोमेटिकली न्यू वी आई टोकन आपके वॉलेट के अंदर मिल जाएंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप सोचें कि इस एड्रेस पर डायरेक्टली एक्सचेंज से आप लोग विड्रॉ कर लें तो डायरेक्टली विड्रॉ मत करिएगा, कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। आपको E R C twenty wallet में सबसे पहले टोकन्स को लेना होगा, उसके बाद ही आपको सेंड करना पड़ेगा। इसके साथ ही साथ थोड़ा आप स्क्रॉल डाउन और करोगे तो एक गूगल का फॉर्म दिया है। जब तक जब आप इन सारे स्टेप्स को कंप्लीट कर लेंगे तो यहाँ पर इस वाले गूगल के फॉर्म को फिल करना पड़ेगा, जिसमें आपने अपना एज अ स्मॉल के वाई सी यहाँ पर है उसको कंप्लीट करना पड़ेगा। Let me check. हाँ, तो आपसे आपकी डिटेल पूछी जाएंगी, ठीक है। आईडी कार्ड भी यहाँ पर आपको सबमिट, आपको अपनी केवाईसी सबमिट करनी पड़ेगी, यस। तो ये स्पेशली उन लोगों के लिए यहाँ पर है दोस्तों, अब मतलब स्पेशली नहीं, मतलब सभी लोगों के लिए है। और ये हुआ उस वजह से है जैसे कि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर फेक अकाउंट्स बनाए थे, मल्टीपल अकाउंट्स बनाए थे, तो उसी की वजह से टीम को ये स्टेप लेना पड़ रहा है। अगर सब लोग सब अच्छे तरीके से काम करते, नंबर एक से काम करते, कोई भी मल्टीपल अकाउंट नहीं बनाते, तो पहली बात तो सभी लोग प्रॉपर तरीके से अर्निंग कर रहे होते एंड किसी को भी ये स्वैपिंग वाला इशू फेस नहीं हो रहा था, ना ही किसी को यहाँ पर के वाई सी करने की ज़रूरत पड़ती।
तो आप मेरे कहने का मतलब समझ गए हो दोस्तों, ये हुआ और ऑल ओवर थिंग जो भी यहाँ पर ये हो रहा है, ये सारा जो स्वैपिंग का नया सिस्टम ये लेकर आए हैं और बाकी जितना भी ये हमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, तो ये सभी पेटीएम लूट वालों की वजह से हुई है, क्योंकि अगर वो मल्टीपल अकाउंट्स नहीं बनाते तो ये सब चीज़ प्रॉब्लम फेस ही नहीं होती। एंड और भी प्रोजेक्ट हैं जिसके अंदर ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है अगर वो मल्टीपल अकाउंट्स बनाते रहेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि जब सब लोग इसी तरीके से कंप्लेन करते रहेंगे तो ऐसा करना दोस्तों काफ़ी सही रहेगा। हम लोगों को रेगुलरली कंप्लेन करते रहनी पड़ेंगी, जिस चीज़ से भी हमें प्रॉब्लम है उस चीज़ के रिगार्डिंग हमें कंप्लेन करना ज़रूरी बनता है। तो दोस्तों ऑल ओवर इस फॉर्म की, इस आर्टिकल के अंदर यही डिटेल है कि आपको कैसे कैसे स्वैप करना है, वो आपको डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। बाकी एफ ए क्यू आप लोग रीड कर सकते हैं इसके बारे में, अगर आपके कोई और क्वेश्चन है तो डायरेक्टली इनके टेलीग्राम के ग्रुप में जाके आप लोग बात कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात करते हैं जो है UniWorld के बारे में। दोस्तों रिसेंटली UniWorld का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हुआ है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट मुझे लग रहा है पर्सनली UniWorld. और इसमें कि बहुत से लोगों को यहाँ पर ऑलमोस्ट पीपल को ये रिसीव हो चुका है, लेकिन कुछ यहाँ पर इनके डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पर गड़बड़ भी हुई है, बहुत से लोगों को ये नहीं भी मिला है। इसी के रिगार्डिंग दोस्तों मैंने यहाँ पर एक पोल क्रिएट किया था जिसमें अराउंड 950 वोट करीब यहाँ पर आए हैं और 425 पीपल्स ने बोला है कि उनको मिल चुका है एंड 200 पीपल ने बोला है करीब यहाँ पर उनको रिसीव नहीं हुआ है। एंड बहुत से लोगों ने यहाँ पर केवाईसी भी सबमिट नहीं करी, करीब यहाँ पर 342 पीपल्स ने यहाँ पर केवाईसी सबमिट नहीं करी। एंड जिन लोगों ने केवाईसी सबमिट नहीं करी उनको भी ये रिवॉर्ड मिल गया है, बहुत से लोगों को, कुछ लोगों को मिला है कुछ को नहीं मिला है। तो ये टीम के डिस्ट्रीब्यूशन में दोस्तों यहाँ पर कमी है, टीम ने यहाँ पर प्रॉपरली चेक नहीं किया है डिस्ट्रीब्यूट करते वक्त, तो ये प्रॉब्लम की बात है। एंड जो लेजिट पीपल्स हैं उनको भी नहीं मिला है, इंक्लूडेड मी दोस्तों, मुझे भी अभी तक ये रिवॉर्ड नहीं मिला है एयर ड्रॉप का। अब इसके रिगार्डिंग मैंने टीम को मेल किया है और उन लोगों ने रिप्लाई किया और वहाँ पर मैंने अपनी डिटेल वगैरह सेंड करी है, तो अभी तक उसके आगे फर्दर कोई मुझे रिप्लाई नहीं मिला है कि कब तक मिलेगा, क्या होगा, कैसे मिलेगा, क्या इशू है। तो आप लोग भी मेल कर सकते हैं, इनका जो एड्रेस है वो आपको इनके टेलीग्राम के ग्रुप से मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको इनका जो सपोर्ट वाला मेल है वो इनके ग्रुप में जाना पड़ेगा और यहाँ पर किसी एडमिन से आप लोग पूछ लेना कि सपोर्ट वाला क्या मेल है। बाकी इनकी मैं अलग से आपको फिर मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहाँ से आप लोग डायरेक्टली मेल कर सकते हैं जिसको भी रिसीव नहीं हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो मेजर इंपॉर्टेंट अपडेट थी इनके बारे में बात हमने कंप्लीट यहाँ पर कर ली है। इसके अलावा कुछ और यहाँ पर अपडेट्स मैंने शेयर करी थी जिनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना आपके साथ ज़रूरी है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर डॉलर्स वाला जो योबिट का एयरड्रॉप चल रहा था, ये फर्स्ट अक्टूबर को यहाँ पर ये ट्रेडिंग इसकी स्टार्ट हो जाएगी और I think उससे पहले ही हम लोग यहाँ पर इसको विड्रॉ कर पाएंगे। तो हमारे पास जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आ जाएगी, इस पर थोड़ी सी नज़र बनाकर रखनी पड़ेगी। और बाकी दोस्तों यहाँ पर इसको डीगो एनएफटी वाले एयरड्रॉप को आप लोग ज्वाइन कर लेना, इस प्रोजेक्ट में थोड़ी सी पोटेंशियल लग रही है, इस टोकन की सप्लाई भी अच्छी है, बहुत कम है मतलब, और इसका बाउंटी भी चल रहा है, इसको आप लोग देख लेना, ज्वाइन करना चाहो तो उसको कर लेना, फ्यूचर में कुछ ना कुछ प्रॉफिट दे, दे सकता है। करंटली दोस्तों जो ये जो एयरड्रॉप है ये एनएफटी का है, तो एनएफटी यहाँ पर हमें क्लेम करने हैं, उनको आप लोग कर लेना। तो बाकी दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट वन जो यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है इनके बारे में आपको बता देता हूँ। बहुत से दोस्तों के क्वेश्चन थे कि जे यू एल बी का जो एयरड्रॉप ज्वाइन किया था हम लोग उसको ज्वाइन नहीं कर पाए थे, लेकिन अपनी कम्युनिटी से बहुत सारे लोगों ने इसको ज्वाइन कर लिया, विच इज़ गुड। तो यहाँ पर जिनको भी जे यू एल बी रिसीव हुआ है, तो जे यू एल बी का मतलब है दोस्तों यहाँ पर ये जो जे यू एल बी है ये एम एक्स सी एक्सचेंज पर इसकी डिपॉजिट स्टार्ट हो चुकी है एंड ट्रेडिंग भी इसकी जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। मे बी इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट हो गई है लेकिन वहाँ पर बाय ऑर्डर्स नहीं है, तो उसको एक बार चेक कर लेते हैं एक बार। हाँ तो दोस्तों यहाँ पर ट्रेडिंग तो स्टार्ट हो गई है, ओनली सेल ऑर्डर है यहाँ पर, बाय ऑर्डर्स नहीं है, कोई भी मार्केट ट्रेड यहाँ पर नहीं हुई है। लेकिन अगर आप डिपॉजिट करके रखना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि कुछ समय में यहाँ पर इसकी ट्रेडिंग मेरे ख्याल से प्रॉपर तरीके से स्टार्ट हो जाएगी। और इसके अलावा अगर आपको ये ट्रेड करना है तो दोस्तों ये बर्गर स्वैप पर ट्रेड होगा। ऑलमोस्ट पीपल को पता है ये कि ये बर्गर स्वैप पर होता है, जो कि बाइनेंस की चेन है, बाइनेंस का स्वैपिंग एक्सचेंज है बर्गर स्वैप। लेकिन मोबाइल यूज़र बोल रहे हैं कि उनको यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है स्वैप करने में, उनको ट्रेड करने में। तो ऐसे में दोस्तों मैं चाहता तो हूँ आपकी हेल्प कर दूँ, लेकिन मेरे पास थोड़ा टाइम का प्रॉब्लम है, मैं अभी इमीडिएट आपकी हेल्प नहीं कर सकता और थोड़ा सा इसमें मेरा टाइम भी ज़्यादा लगेगा और अभी मैं थोड़ा फ्री भी नहीं हूँ कुछ इन दिनों में थोड़ा सा। तो इसलिए अगर आपको ट्रेड करवाना है तो अपनी कम्युनिटी के अंदर एक पर्सन है जिनका नेम है शैलेश खोटे। शैलेश खोटे को आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ये आपकी हेल्प कर देंगे ट्रेड करवाने में, ठीक है। और बाकी मैं इनसे और बात कर लूँगा, अपनी कम्युनिटी के काफ़ी पुराने पर्सन है ये और ट्रस्टेड है, तो आप लोग करवा सकते हो। और मैं इनसे पर्सनली पीएम करके ही बोल दूंगा कि अगर आप में से किसी को ट्रेड करवाना है तो ये आपकी हेल्प कर देंगे, ठीक है। और बाकी जो लोगों को प्रॉफिट हुआ है दस बीस डॉलर का जो भी यहाँ से, तो वो आप लोग निकाल सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर अब मैं आपको बता देता हूँ नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के बारे में। नेक्स्ट वन है यहाँ पर U C M, Bithumb and power trade के बारे में। यू सी एम का तो मैंने आपको अपडेट दे ही दिया था Telegram पर, ऑलमोस्ट सभी अपडेट मैंने आपको दिए हैं। तो यूसीएम दोस्तों रिसीव हो चुके हैं डीजी फिनिक्स एक्सचेंज में, मैंने जो आपको अपडेट दिया था उसके बाद ही रिसीव हो चुके हैं, लेकिन इसकी वैल्यू बहुत कम है तो उसको सेल करने का कोई फ़ायदा नहीं है। 500 टोकन ही एयर ड्रॉप में दिए जा रहे थे, लेकिन उस समय इसकी वैल्यू करीब पंद्रह बीस डॉलर के आसपास उससे ज़्यादा बताई जा रही थी। सो यहाँ पर अभी तो उसकी वैल्यू एक डॉलर भी दोस्तों मुश्किल है। लेकिन यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं, इसकी आप लोग बिड लगा के रख दीजिए, बिड लगा के रख दीजिए इसकी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन डॉलर है और उससे ज़्यादा पर, और फाइव हंड्रेड टोकन की जब भी इसकी वैल्यू पंप करती है कुछ समय में, या मुझे लगता है एक बार तो शायद इसकी वैल्यू पंप करनी चाहिए, तो वो पता चलेगा दोस्तों। बाकी आप लोग बिड लगा के रख सकते हैं, जब भी अगर फ्यूचर में ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा अगर इसकी वैल्यू पंप होती है तो। ओके, एंड इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट वन है बिटहब का एफ आई यू वाला, हम लोगों ने ज्वाइन किया था दोस्तों ये वाला कैंपेन, इस, इसका डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है। कुछ लोगों को यहाँ पर 400 एफ आई यू मिले हैं, 250 लोगों को, कुछ लोगों को यहाँ पर, बहुत से लोगों को यहाँ पर 20 एफ आई यू मिले हैं, तो आप लोग देख लेना। और कुछ लोग यहाँ पर 500 एफ आई यू भी आई थिंक विन किए हैं, तो इसकी अपडेट भी मैंने आपको यहाँ पर मेंशन कर दी थी। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो नेक्स्ट वन है पावर ट्रेड के बारे में। पावर ट्रेड का दोस्तों यहाँ पर जो इनका अर्ली एक्सेस था वो यहाँ पर फिनिश हो चुका है। एंड इसकी अपडेट मैंने आपको शेयर करी थी कि आप लोग अपनी पोजीशन चेक कर लें, क्योंकि ये बिटमैक्स एक्सचेंज पर लिस्ट हो चुका है। एक डॉलर के आसपास इसकी वैल्यू है, नाइन्टी सेंट ऑलमोस्ट इसकी वैल्यू है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हाँ दोस्तों, इसकी वैल्यू डंप हो चुकी है पिछले एक दिन के अंदर। तो ऑलमोस्ट एक डॉलर से इसकी वैल्यू स्टार्ट हुई थी, ठीक है, वन पॉइंट वन डॉलर से स्टार्ट हुई थी और ये अभी फिफ्टी सेंट्स पर आ चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों इसकी फ्यूचर अच्छी है। जैसे जैसे दोस्तों ये प्रोजेक्ट लाइव आएगा, यानी कि जब इनका जो मेन नेट है पावर ट्रेड का मेन नेट जैसे जैसे लाइव होगा वैसे वैसे यहाँ पर इसकी वैल्यू ऊपर जा सकती है। इसकी सप्लाई भी बहुत कम है और थोड़ा बहुत तो पोटेंशियल इसके अंदर लगता है, क्योंकि ये एक्सचेंज है, पावर ट्रेड एक एक्सचेंज है, एक तरीके का फ्यूचर एक्सचेंज है जिसके अंदर फ्यूचर ट्रेडिंग वगैरह और लैडर ट्रेडिंग I think यहाँ पर पॉसिबल होगी। तो वो सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो बाकी जितने भी ऐसे दोस्त हैं बिना रेफ़र किए भी पाँच हज़ार के अंदर वाली लिस्ट में आ चुके हैं, ठीक है। तो मैंने आपको शेयर किया था, मैंने आपको बोला था कि फाइव थाउजेंड के अंदर आप लोग आ सकते हो, चांसेस ज़्यादा हैं, बिना रेफ़र किए भी फाइव थाउजेंड के अंदर आया जा सकता है। एंड बहुत से लोग अपनी कम्युनिटी से फाइव थाउजेंड के अंदर हैं। तो आप लोग अपनी यहाँ पर चेक कर लेना पोजीशन, जैसे कि मेरी पोजीशन यहाँ पर नंबर थर्टी थ्री पर है, ऐसी आप में से बहुत से लोगों की पोजीशन फाइव थाउजेंड के अंदर है एंड उनकी पोजीशन के हिसाब से उनको टोकन्स दिए जाएंगे। कितने कितने टोकन्स मिल रहे हैं दोस्तों इसके बारे में मैं आपको पहले मेंशन कर चुका हूँ। यहाँ पर जो पोजीशन के रिवॉर्ड को आप लोग चेक करेंगे इस इमेज पर क्लिक करके, तो यहाँ पर बताया गया है इसके बारे में। तो दोस्तों ये जो रिवॉर्ड है ये मैंने इसका स्क्रीनशॉट लिया था फर्स्ट टाइम जब मैंने आपके साथ इसको शेयर किया था। उसके बाद इन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने यहाँ पर जो पोजीशन के हिसाब से जो रिवॉर्ड मिल रहा है उसको चेंज कर दिया, यानी कि बिल्कुल हाफ कर दिया। जो फर्स्ट वाले पे था पहले उसको थर्टी थाउजेंड देना चाह रहे थे, लेकिन बाद में उन्होंने सोचा आ, फिर उन्होंने थर्टीन थाउजेंड से चेंज करके इसको फिफ्टीन कर दिया, थर्टी टू फिफ्टी कर दिया, फिफ्टीन, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सारे रिवॉर्ड जो है जितने भी हैं यहाँ पर उनको हाफ कर दिया गया, यानी कि जो एक हज़ार से लेके पाँच हज़ार के अंदर है उनको पहले दस टोकन मिलने थे, लेकिन अब I think five token मिलेंगे और फाइव टोकन भी दोस्तों अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। कैसे दे सकते हैं, क्योंकि एक टोकन की वैल्यू एक डॉलर तो फ्यूचर में जा सकती है इजीली और उससे ज़्यादा भी जा सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इसकी सप्लाई बहुत कम है, सर्कुलेशन में भी बहुत कम है ये टोकन्स। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं 400 मिलियन तो इसकी टोटल सप्लाई है, मैक्सिमम सप्लाई है, और जिसमें कि सर्कुलेशन में ओनली 4 मिलियन टोकन्स हैं, विच इज़ गुड. तो इसकी बदौलत दोस्तों ये जा सकती है। और बाकी इसका अगर टोकनॉमिक आपको देखना है तो इन्वेस्ट करने से पहले अगर आप इसको थोड़ा बहुत परचेज करके रखना चाहते हो तो कर सकते हो मेरे हिसाब से, क्योंकि इसका जैसे जैसे मिनट आएगा वैसे वैसे इस टोकन की प्राइस ऊपर जाएगी। लेकिन थोड़ा सा अभी होल्ड ऑन करके और इस प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा इसके टोकनॉमिक्स के बारे में थोड़ा डिटेल निकाल लेना, ठीक है। जैसे कि ये टोकन कब कब अनलॉक होंगे, 400 मिलियन टोटल सप्लाई है तो टीम के पास कितना है, एंड बाकी इसको किस तरीके से इन लोगों ने सेट किया हुआ है प्रॉपर तरीके से, एंड इसका मेन नेट की एग्जैक्ट डेट क्या है लॉन्च होने की या एग्जैक्ट मंथ क्या है, उसके हिसाब से आप लोग देखिएगा। बाकी मैं इसके बारे में और डिटेल निकालूंगा एंड मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा वर्थ ही है ये इन्वेस्ट करना। तो बाकी दोस्तों इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना है एंड जल्दी मिलते हैं कुछ न्यू Airdrop के साथ, कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए friends good bye, take care and see you soon.